हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम इंग्लिश का फिफ्थ चैप्टर करेंगे जिसका नाम है the story of Sindbad the sailor. लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए वीडियोस मिले। और मैंने इससे पहले बाकी चैप्टर चैप्टर्स एक्सप्लेन कर दिए है, अगर वो आप नहीं देखो तो वो भी देख लो। ठीक है बच्चों, तो चलो अभी स्टार्ट करते हैं। क्या है the story of Sindbad the sailor. Sailor मतलब बच्चों क्या, जो नाव नहीं चलाते हैं उनको सेलर बोलते हैं। स्टोरी मतलब कहानी, मतलब सिंदबाद जो एक सेलर है उनकी कहानी। तो यहाँ पे क्या लिखा है देखो, यहाँ पे पहले स्टार्ट करते हैं। The story of Sindbad and his seven fantastic voyages appears in the huge collection of stories. Fantastic मतलब बच्चों अद्भुत, वॉयेजेस मतलब लंबी यात्रा, मतलब सिंदबाद की जो आ, सात लंबी यात्रा अद्भुत है वो उनके कहानी की बुक में लिखी हुई है। वो बुक का नाम क्या है? The book of one thousand and one nights और द अरेबियन नाइट्स, ये दो बुक है जिसका नाम है। The story tells tells us that Sindbad was famous sailor who lived in Baghdad. तो स्टोरी जो है ये हमें क्या बताती है ये कहानी कि सिंदबाद एक बहुत ही मशहूर सेलर है जो बगदाद में रहते हैं। He was honest, generous and brave, मतलब वो बहुत ही सच्चा और दयालु और बहुत ही बहादुर है। He he had many adventures on each his voyages, मतलब जो सात उनके जो लंबी यात्रा है उन उसमें अलग अलग एडवेंचर है। He never lost heart and hope in dangerous situation, मतलब उन्होंने कभी भी अपना दिल छोटा नहीं किया खतरनाक से खतरनाक हालात में। He overcome great dangers and return home safely from each of his voyages. मतलब बच्चों कि वो जो भी खतरा था उससे निकल कर वापस आते हैं अपने घर सेफली, मतलब सुरक्षित, जो भी लंबी यात्रा पे वो सात यात्रा पे गए हैं, जो ये कहानी में बताया गया है। Here's the story of his first voyage, मतलब यहाँ पे उनके पहले जो पहली स्टोरी है उसकी जो पहली यात्रा है उसकी कहानी है। ठीक है, तो देखते हैं क्या है। तो यहाँ पे क्या है, द फर्स्ट वोयेज मतलब पहली लंबी यात्रा, जो पहली उनकी यात्रा है वो जो सिंदबाद है। देखते हैं यहाँ पे क्या लिखा है बच्चों। Sindbad set sails with company of merchants on a big ship. Merchants मतलब बच्चों व्यापारी, मतलब सिंदबाद अब अभी यात्रा पे निकलने वाले थे नाव में, किसके जो बड़े बड़े व्यापारी हैं उनके साथ एक बड़ी सी नाव पर। देखो यहाँ पे एक नाव दी हुई है। From time to time they stopped at various ports. Ports मतलब बच्चों बंदरगाह, जहाँ पे नाव नहीं रुकती है उसको पोर्ट बोलते हैं। स्टॉप मतलब रुकना, मतलब कि टाइम टू टाइम मतलब समय, मतलब सम, समय समय पर, मतलब समय समय पर वो अलग अलग बंदरगाह पे रुके। There they sold their merchandise and bought new things to trade. Merchandise मतलब बच्चों सामान, जो बेचने वाला सामान रहते हैं, मतलब वहां पे जहां पे रुकते थे, सोल्ड मतलब बच्चों बेचना, बॉट मतलब लाना, ट्रेड मतलब व्यापार, मतलब वो अपने जो सामान थे उसको बेचते थे जहां अलग अलग बंदरगाह पे जब वो रुकते थे बेचते थे और नई चीजें लाते थे व्यापार करने के लिए। One day when their ship was sailing smoothly across the sea, they spotted a small island at a distance.
सेलिंग मतलब बच्चों पानी में चलना, स्मूथली मतलब अच्छे से, अक्रॉस मतलब एक तरफ से दूसरी तरफ, स्पॉटेड मतलब ढूंढना या दिखना, आइलैंड मतलब द्वीप बच्चों, द्वीप जो नहीं पानी के बीच में जमीन रहती है उसको आइलैंड बोलते हैं। एट अ डिस्टेंस मतलब दूरी पे, मतलब एक दिन जब शिप पानी में चल रही थी आराम से एकदम, आ, आ, स्मूथली चल रही थी, तब उन्होंने, अ, उन लोगों ने क्या देखा, एक आइलैंड देखा कुछ दूरी पर। They had not seen lands for many days and felt both surprised and happy to see the island. Land मतलब बच्चों जमीन, फेल्ट मतलब महसूस, सरप्राइज मतलब बच्चों आश्चर्य, हैप्पी मतलब खुश। मतलब इन लोगों ने बहुत बहुत ही ज़्यादा दिनों से ज़मीन नहीं देखा था, तो ये ज़मीन देखकर वो लोग बहुत खुश हुए और आश्चर्य भी हुए। ठीक है बच्चों, देखो बच्चों जब नाव में कोई सफ़र करता है ना तो समुंदर बहुत बड़ा रहता है, तब जब एक जगह से दूसरी जगह जाने पर ना बहुत दिनों तक पानी में रहना पड़ता है, क्योंकि जो जहाज़ जो पा-, नाव रहता है उससे बहुत टाइम लगता है एक जगह से दूसरी जगह जाने में। ठीक है, आगे देखते हैं। They sailed close to the island, मतलब क्लोज मतलब पास में, मतलब उन्होंने अपनी जो नाव थी उसको पास में लाया आइलैंड के जो द्वीप था। The captain, the captain of the ship allowed them to go there for picnic. Captain मतलब बच्चों जो शिप पे कैप्टन रहते हैं ना, जो मेन चीफ रहते हैं उसको बोलते हैं। आ, मतलब जो शिप पे कैप्टन थे उन्होंने उन लोगों को इजाजत, अलाउड मतलब बच्चों इजाजत देना, इजाजत दिया कहाँ पे, आइलैंड पे जाके पिकनिक मनाए। ठीक है, एवरीवन वॉज एक्साइटेड, एक्साइटेड मतलब बच्चों खुश या तो उत्सुक, मतलब सब लोग बहुत ही खुश थे या तो उत्सुक थे। On the island they strolled around, sang and danced. Stroll मतलब बच्चों टहलना, सैंग मतलब गाना, डांस मतलब नाचना। मतलब जो ये लोग थे वो आइलैंड पे घूम रहे थे, टहल रहे थे, गा रहे थे और नाच रहे थे। Some people began to wash clothes, wash मतलब धुलना, मतलब कुछ लोगों ने अपने कपड़े धुलने शुरू कर दिए। Some lit fires to cook meals, lit मतलब बच्चों जलाना, फायर मतलब आग, मतलब कुक मतलब पकाना, मील्स मतलब खाना, मतलब कुछ लोगों ने आग जलाई किस लिए, खाना पकाने के लिए। ओके बच्चों, अभी आगे देखते हैं आगे क्या है। Soon a breeze sprang up, मतलब ब्रीज मतलब बच्चों धीमी हवा जो रहती है, मतलब सून मतलब जल्दी जल्दी एक धी मतलब एक हवा चली धीरे से। The fire began to blaze, blaze मतलब बच्चों आग लग जाना, तो जो आग, जो, जो आग थी वो ही बहुत भयंकर तरीके से फैल गई। Suddenly the land began to shake and move, मतलब जो, जो, जो जमीन थी जिसपे ये लोग, अ, आइलैंड समझ के उतरे थे वो अचानक से हिलने लगी और चलने लगी। With a shock the picnic party realise that the island was not an island at all. Shock मतलब बच्चों आश्चर्य, रियलाइज मतलब जानना, मतलब उन्हें जो बहुत ही शॉक हुए, उन्हें मालूम पड़ा कि जिसको ये जमीन समझ रहे थे वो जमीन नहीं है। They were on the back of huge sea monster and it had started moving. Sea monster मतलब बच्चों समुद्री राक्षस, मतलब उनको क्या, उन, उन्हें क्या मालूम पड़ा, देखो ये देखो यहाँ पे जो आइलैंड दिखाया है इस पे ये लोग थे, अपना खाना बना रहे थे, कपड़ा धुल रहे थे, लेकिन अचानक ये हिलने लगा और आग फैल गई थी जो इसके ऊपर इन्होंने लगाया था। तो इनको क्या जल्दी मालूम पड़ा ये लोगों को, जो लोग थे, जो शिप से गए थे, कि वो लोग कोई ज़मीन पर नहीं है, कोई द्वीप पर नहीं है, वो एक समुद्री राक्षस है जिसके पीठ पे वो लोग खाना बना रहे थे, कपड़े धुल रहे थे। ओके, अभी आगे देखते हैं क्या है। And people began to scream, scream मतलब चिल्लाना, मतलब लोगों ने चिल्लाना शुरू कर दिया। They left their pots and pans, their clothes both washed and unwashed. Pots मतलब बच्चों मटका या तो बर्तन, पैंस मतलब जिसमें खाना बनाते हैं, देयर क्लोथेस मतलब कपड़े, वॉश मतलब धुले हुए, अनवॉश मतलब बिना धुले हुए। मतलब वो लोगों ने अपने बर्तन, कपड़े धुले हुए और बिना धुले हुए सब छोड़ दिए। And rushed back to the ship. Rush मतलब बच्चों भागना, और वो अपने शिप पे, नाव पे वापिस भागे। The captain ordered his men to set sail immediately in order to move away from the monster. Order मतलब बच्चों आज्ञा देना, इमीडिएटली मतलब जल्द ही, उसी टाइम। मॉन्स्टर मतलब बच्चों राक्षस, मतलब कैप्टन जो था शिप का उसने ऑर्डर दिया कि जल्दी से शिप को चलाओ ताकि वो मॉन्स्टर जो राक्षस है उससे दूर जा पाए वो लोग। ठीक है, अभी आगे देखते हैं आगे क्या है। ये देखो बच्चों, यहाँ पे शिप के पास भागे सब लोग और शिप कैप्टन लेके जा रहा है अभी। अभी आगे क्या बताया, the sea monster plunged deep into the sea. Plunge मतलब बच्चों कूदना, जो जो समुद्री राक्षस था वो पानी में कूद के एकदम पानी के गहराई में अंदर चला गया। Many of the people manage to climb aboard the ship but many sank in the sea with so called island. मतलब बच्चों देखो, क्लाइंब मतलब कूदना, शिप मतलब नाव, सिंक सैंक मतलब बच्चों डूबना। मतलब बहुत सारे लोग तो शिप पे चढ़ने में कामयाब हो गए, लेकिन बहुत सारे लोग जो आइलैंड समझ के जिस पे थे उसके साथ वो लोग डूब गए। Sindbad alone did not Sindbad alone did not drown in the sea. Alone मतलब अकेले, मतलब जो सिंदबाद था वो अकेला ही था जो ड्रोन मतलब बच्चों डूबना, मतलब जो समुद्र में डूबा नहीं। ये देखो बच्चों ये सिंदबाद है, देखो सब लोग ये नाव से भाग रहे हैं और एकदम देखो एकदम कैसे तूफान आ गया समुद्र में, सब लोग डूब रहे हैं, नाव देखो एकदम उथल पुथल हो गई है। But he could not reach the ship. Reach मतलब बच्चों पहुंचना, लेकिन वो कैसे जो सिंदबाद था वो अकेला पानी में नहीं डूबा था, लेकिन वो शिप पे भी नहीं पहुंच पाया था। He saw it sailing far far away. Saw मतलब बच्चों देखना, मतलब फार अवे मतलब बहुत दूर, मतलब सिंदबाद ने शिप को दूर जाते हुए देखा, जबकि वो डूबा नहीं था, वो पानी में तैर रहा था। He was now at the mercy of the waves being tossed here and there. Mercy मतलब बच्चों दया, वेव्स मतलब लहर, टॉस्ड here and there मतलब इधर उधर उछलना, मतलब कि अब वो जो लहर थी उसकी दया पर था कि अगर वो उसको किसी किनारे पहुंचा दे तो बच जाएगा, तो ये उधर से उधर फेंका जा रहा था जो लहर थी उससे। He clung to a piece of wood and somehow manage to keep afloat. Plunge मतलब बच्चों चिपकना, पीस मतलब टुकड़ा, वुड मतलब लकड़ी, अफ्लोट मतलब तैरना, मतलब वो एक जो लकड़ी का टुकड़ा है उससे वो उसको पकड़ के जोर से चिपक गया और वो कैसे भी करके तैरता रहा। He spent the night alone at sea. Spend मतलब बच्चों गुजारना, मतलब उसने रात समुंदर में रात अकेले गुजारा वो लकड़ी के पटरे पे, जो लकड़ी का वो टुकड़ा था उस पे। आगे देखते हैं क्या है बच्चों। When the next day dawned, Sindbad was happy to see that he had floated near an island, a real big island. Dawn मतलब बच्चों सवेरा होना, हैप्पी मतलब खुश होना, फ्लोटेड मतलब तैरना, रियल मतलब असली, बिग आइलैंड मतलब बड़ा द्वीप। मतलब जब अगले दिन सुबह हुई तो सिंदबाद देखकर खुश हुआ कि वो तैरकर एक द्वीप पर आ गया है, एक असली बड़ा द्वीप। He could see hills and woods and trees at a distance. मतलब वो पहाड़ी, पा, हिल्स मतलब बच्चों पहाड़ी, वुड्स मतलब लकड़ी, ट्री मतलब पेड़, डिस्टेंस मतलब दूरी, कि वो अब, अ, पेड़ पहाड़ी कुछ दूरी पर देख पा रहा था। Though he was extremely tired, he swam to the shore with all the strength that he could muster. Extremely मतलब बच्चों बहुत ज़्यादा, स्वम मतलब तैरना, स्वयं मतलब तैरना, अ, शोर मतलब किनारा, स्ट्रेंथ मतलब ताकत, अ, मस्टर मतलब बच्चों जमा करना, मतलब कि वो भले से बहुत ही ज़्यादा थका हुआ था लेकिन वो अपनी पूरी ताकत लगा के तैर के किनारे पर गया, अपनी पूरी ताकत जमा करके तैर के वो किनारे पे गया। Exhausted and hungry he lay on the sand for some time. Exhausted मतलब बच्चों थका हुआ, हंग्री मतलब भूखा, ले मतलब बच्चों ऐसे, अ, सो जाना, एकदम हिलना नहीं, ऐसे सो जाना, ठीक है। तो क्या हुआ कि वो बहुत ही ज़्यादा थका हुआ था और भूखा था, लेकिन फिर भी वो, अ, जो रेत है जो समुद्र के किनारे उस पर लेट गया कुछ टाइम के लिए। Then again he made an effort and began to walk inland towards the shady fruit trees that he could see at a distance. Effort मतलब बच्चों, अ, मेहनत करना, इनलैंड मतलब, अ, कि कोई किनारे से दूर, शेडी फ्रू-, अ, फ्रूट ट्रीज मतलब कि जो छायादार, अ, जो पेड़ थे। तो क्या उसने अब थोड़ी, अ, कोशिश करके चलना शुरू किया और जंगल के, अ, किनारे से दूर जंगल के अंदर गया जो छायादार पेड़ थे उसमें। ठीक है बच्चों, आगे देखते क्या है। Luckily this was the time when the king of that island sent his horses to sea shore with grooms. देखो बच्चों, लकली मतलब बच्चों खुश, खुशकिस्मती, हॉर्सेस मतलब घोड़े, सी शोर मतलब समुद्र के किनारा, ग्रूम्स मतलब बच्चों जो घोड़े की देखभाल करते हैं। मतलब कि उस दिन जो वो आइलैंड का जो राजा था जहाँ पे सिंदबाद पहुँचा था, अ, तो वो आइलैंड के राजा ने जो घोड़ों की देखभाल करने वाला है उसको समुद्र के किनारे भेजा था। The groom saw Sindbad and gave him food and drink. Food मतलब बच्चों खाना, ड्रिंक मतलब पानी, ये सब कि मतलब उसने जो था घोड़ों की देखभाल करने वाला उसने सिंदबाद को देखा और उसने सिंदबाद को खाना और पानी दिया। Then they took him to the king, मतलब वो फिर बाद में उसको राजा के पास लेकर गए सिंदबाद को। The king, आगे देखते हैं।
The king was impressed by the way Sindbad told him about what happened, what had happened. Impress मतलब बच्चों खुश हो जाना, इम्प्रेस होना। हाँ, तो जो किंग था ना वो सिंदबाद से बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस हुआ जब उसने सुना कि सिंदबाद के साथ क्या हुआ था। He asked Sindbad to, to stay with him and work as an officer to the king at the port. Port, port मतलब बच्चों जो बंदरगाह होता है उसको पोर्ट बोलते हैं। मतलब सी-, वो जो कि-, राजा था उसने सिंदबाद को क्या कहा कि वो उनके साथ रुके और उनके, आ, उनके लिए ऐसा ऑफिसर, ऑफिसर की तरह काम करे उनके बंदरगाह पर। Sindbad stayed there for few days. Stayed मतलब बच्चों रहना, मतलब सिंदबाद कुछ दिनों तक वहां पे रहा। Learning a lot of lot from the king and the people on the island and in turn telling them about the other cities and ports that he had vi-, visited. Learning मतलब बच्चों सीखना, आइलैंड मतलब बच्चों द्वीप, और विजिटेड मतलब कहीं जाना, पोर्ट्स में बंदरगाह। मतलब कि सिंदबाद ने राजा और लोगों से बहुत कुछ सीखा और उसके बदले उसने वहाँ के लोगों और राजा को अलग-अलग, अ, राज्य के बारे में जहाँ पे वो गया था सामान बेचने और सब करने, उसके बारे में उन लोगों को बताया। At the port, Sindbad often made inquiries about any ships coming from or going to Baghdad, but no such ship ever came to that port. Inquiries मतलब बच्चों जानकारी निकालना, एवर केम मतलब बच्चों कभी आना, मतलब कि जो, अ, सिंदबाद था वो लगातार हमेशा जानकारी निकालता था कि कोई शिप आई है क्या बगदाद से, लेकिन कोई भी शिप उसे कभी भी जानकारी नहीं मिलती थी कि कोई शिप आई है वहां पे, वो आइलैंड पे। आगे देखते हैं। Then one day a ship arrived at the island with lot of merchandise. Arrive मतलब बच्चों आना, मर्चेंडाइज मतलब बच्चों जो बे-, बेचने वाला सामान रहता है। मतलब एक दिन एक शिप आई आइलैंड जो द्वीप है उस पर बहुत सारे सामान के साथ। Sindbad was at quay when the cargo from that ship was being unloaded. देखो बच्चों क्वे मतलब क्या रहता है, जो बंदरगाह है ना, जहाँ पे सामान, जहाँ शिप रुकती है उसको बोलते हैं। कार्गो मतलब बच्चों जिसमें शिप में नहीं, जिसमें सामान रखते हैं, देखो इसको कार्गो बोलते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं अभी क्या बोला है कि सिंदबाद वहीं पर खड़ा था जब शिप से सामान उतारा जा रहा था। अनलोडेड मतलब उतारना। He was surprised to see that his own name was marked on some of the boxes. Surprise मतलब बच्चों आश्चर्य, मतलब कि सिंदबाद को आश्चर्य हुआ कि कुछ जो बॉक्स है, जो बक्सा है, उस पे सिंदबाद का ही नाम लिखा हुआ था, जो शिप आई थी उस शिप में। देखो बच्चों ये शिप आई है, यहाँ पे सामान उतारा जा रहा है, तो इस पे कुछ जो बॉक्सेस है, बहुत सारे बॉक्सेस पे सिंदबाद का नाम लिखा हुआ था, जो देख के उसे बहुत ही आश्चर्य हुआ सिंदबाद को। आगे देखते हैं आगे क्या है।
Then he went to see the captain of the ship. मतलब फिर वो जो कैप्टन, शिप का जो कैप्टन था उसे देखने के लिए गया Sindbad. At first the captain could not believe that it was the same Sindbad that they had seen drowning in the sea. Believe मतलब बच्चों विश्वास करना, ड्रोनिंग मतलब डूबना। मतलब पहले तो जो कैप्टन था उसे देख के विश्वास ही नहीं हुआ, यकीन ही नहीं हुआ कि ये वही सिंदबाद है जिसे उन्होंने अपनी आंखों से समुंदर में डूबते हुए देखा था। उन्हें यकीन ही नहीं हो रहा था कि ये बच सकता है। But when Sindbad spoke to him face to face he recognised him. Spoke मतलब बच्चों बोलना, फेस टू फेस मतलब आमने सामने, रिकॉग्नाइज मतलब पहचानना। मतलब जो कैप्टन था पर फिर वो सिंदबाद को पहचान गया जब सिंदबाद उससे आमने सामने खड़े होकर बात किया face to face. He was overjoyed to see Sindbad alive. Overjoyed मतलब बच्चों बहुत ज़्यादा खुश होना, अलाइव मतलब जिंदा, मतलब जो कैप्टन था वो सिंदबाद को जिंदा देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश हुआ। He gave him back all his merchandise. Merchandise मतलब बच्चों वही जो बेचने वाला सामान है, मतलब उसने जो कैप्टन है उसने सब कुछ जो सिंदबाद का सामान था उसको वापस दे दिया। From the goods that he thus got back, Sindbad presented the most valuable items to the king of the island. मतलब बच्चों जो, जो इसको जो सिंदबाद को जो कैप्टन ने जो जो सामान दिए थे उससे क्या किया, प्रेजेंटेड मोस्ट वैल्यूएबल मतलब बच्चों खास आइटम मतलब वस्तु, मतलब कि जो सिंदबाद को कैप्टन ने सामान वापस दिया था उसमें से उसने बहुत ही कीमती चीज़ें राजा को दिया जो आइलैंड पे वो रुका हुआ था। और क्या बोला उसने फिर सिंदबाद ने, please accept this your majesty. Majesty मतलब बच्चों महाराजा तो जहाँपना। उसने क्या बोला कि प्लीज़ ये आप जो मैं दे रहा हूँ इसे आप ले लो जहाँपना या तो महाराज। You have been very kind and very generous to me. Kind मतलब बच्चों बहुत ही अच्छे, मतलब आप मेरे साथ बहुत ही अच्छे से रहे हो। The king was pleased, please मतलब बच्चों खुश होना, आनंद, आनंद, आनंद आना। तो जो किंग था वो बहुत ही ज़्यादा खुश हुआ, उसे बहुत खुशी हुई। He too gave Sindbad many valuable gifts when Sindbad left the island with merchant ship. Merchant ship मतलब बच्चों व्यापारी की नाव, जो नाव रहती है। वैल्यूएबल मतलब खास, गिफ्ट मतलब तोहफे, मतलब कि राजा ने भी सिंदबाद को बहुत ही खास बहुत तोहफे दिए जब सिंदबाद नाव से वापस जाने लगा व्यापारी लोग के साथ। If you want to know what happened to Sindbad afterwards, you afterwards मतलब अगर आपको जानना है कि सिंदबाद के साथ बाद में क्या हुआ, you have to read the rest of the story of his fantastic voyages. मतलब अगर आपको जानना है सिंदबाद के साथ आगे क्या हुआ तो आपको इसकी जो अद्भुत कहानियां हैं वो आपको पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि इसकी बहुत बुक आती है बच्चों, मोटी सी बुक है जिसमें कहानियां लिखी रहती है, छोटी-छोटी भी बुक आती है, वो अगर आप पढ़ोगे तो मालूम पड़ेगा कि यहाँ से निकलने के बाद सिंदबाद के साथ और क्या हुआ। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी मैं आपको अगले वीडियो में इसके क्वेश्चन आंसर दूंगा, ठीक है, जो भी है, लेकिन इससे पहले आप चैप्टर को अच्छे से रिवाइज कर लेना, पढ़ लेना। ओके, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.